हलो वेलकम जेन दोस्तों रीट मुख्य प्रिक्षा 2023 है तू राजिस्थान के भुगोल की कलास नंबर 19 आज आपके लिले कर आया हूँ देखिए कलास नंबर 19 है ये इसके पहले हम 18 कलासों को पढ़ चुके हैं अब इन 18 कलासों में हमने क्या क्या पढ़ा है एक बार हम उस पर चर्चा करेंगे क्योंकि थर्ड ग्रेड मुख्य एक्जाम जो आपके जनवरी 2023 में है उसके लिए बिल्कुल निशुलक संपून कोर्स की कलासे यहां पर चलाई जा रही है साथियों तो देखियेगा आज तो हमारा टोपिक है राजस्थान की प्रमुक फसले जो लेवल एक के लिए भी है और लेवल दो के लिए भी है लेकिन आज का है यह टोपिक तो इसके पहले जो हमने 18 कलासे पढ़ी है साथियों उसमें क्या क्या चीज़े हम पढ़ चुके हैं एक बा ठीक है यह सारी चीज़े नहीं देखी है तो प्लेइलिस्ट में ने बना रखी है साथियों बिल्कुल वीडियो के एंड में प्लेइलिस्ट मिल जाएगी और कमेंड बोक्स में भी आपको इसकी पूरी प्लेइलिस्ट मिल जाएगी जिसमें पिछली 18 कला से रिकोडेड है दूसरा हमारा जो टोपिक था वो था राजस्थान का भोतिक वीबजन इसको भी हमने पढ़ लिया है तीसरा हमारा जो टोपिक था वो था राजस्थान की नदिया पूरी कर लिया है कम्पलीट राजस्थान की जीले कम्पलीट कर लिया है राजस्थान की वन संपदा कम्प कर लिया है तो यह 8 टोपिक आपके पूर्ण हो चुके हैं साथ यौ अभी कलास चलाए है, 20 दिन है, 20 दिन में 8 टोपिक कमप्लीट करा दिये मैं अपको, आज का जो हमारा टोपिक है, राजस्तान की परमुख फसले, तो आज का यह हमारा topic रहेगा साथियों देखिएगा यहां से भी आपके एक प्रिशन निश्चित रूप से बनने वाला है तो वीडियो को पूरा देख करके जाईएगा साथियों पूरा course यहां पर करवाय जा रहा है और विशेज बात यह है बिल्कुल जो आप coaching लेके notes बनाओगे उससे भी बहतरीन तरीके से notes के माद्यम से यहां पर आपको पढ़ाया जाएगा बिल्कुल authentic किताबों के माद्यम से इन फेक्टों को मैं आपके सामने लाता हूँ तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को देखेगा आपके जो syllabus जारी हुआ था साथियों syllabus में बिल्कुल साफ साफ टोपिक दे रखा है राइजस्थान की परमुक फसले तो हम यहां पर बिल्कुल वीवरन से पढ़ने वाले हैं साथियों मैं आपको बता दूँ कि आपको इसी भी एक किताब में से पढ़ते हो तो आपके पास आधी हादूरी चीज़े होती है लेकिन यहां पर आपको चार से पाथ जो ऑथेंटिक किताबे उनका पूरा सार यहां पर दिया जा रहा है तो फसलों के बारे में अब आप नॉर्मल सब जानते हो कि भई फसले क्या होती है यह तो बताने कि आपको जरूरत नहीं है जब किसी करशी भूमी पर एक ही परकार के पोधे बोए जाते हैं तो उसी को हम क्या कहते हैं साथ यूप फसल कहा जाता है मुख के रूप से बात करें राजिस्तान में परमुख फसलों के परकारों की तो तीन भागों में फसलों को बाटा गया है कितने भागों में तीन भागों में बाटा गया है जैसे आपके मोसम होते हैं कि सर्दी का मोसम होता है बरसात का मोसम होता है जो अभी आपके चल रह है और एक आपके गर्मी का मोसम होता है तीनों ही मोसम में अलग-अलग प्रकार की फसले होती है तो सब हीने पढ़ रखी होगी ये चीजे तो कि वह राजस्थान में जो प्रमुख फसले हैं इनको तीन भागों में कौन से बागों में बटा गया है खरीब की फसले रभी की फसले और जायद की फसले ये ज़्यादा इंपोर्टेंट चीज़े नहीं है क्योंकि ये तो अपन कक्षा छेटी साथवी में से ही पढ़ते आ रहा है इन चीजों को जब हम कक्षा तीसरी चोती पाथवी छेटी उस वहीं से बिलकुल नई जानकरी के साथ में साथियों तो एक बार इन तीनों के उपर बात करेंगे कि खरीब की फसले क्या होती है रभी की फसले क्या होती है जायद की पसले क्या होती है और कब वो ही जाती है इनकी बुवाई की जाती है इनकी कटाई कब की जाती है इत्यादी ची वर्तमान में आपके चल रही है बरसाथ का मौसम चल रहे ना तो वर्तमान में जो फसले चल रही है ये कौन सी फसले चल रही है खरीब की फसले चल रही है इन फसलों की जो बुवाई है वो जून जुलाई में की जाती है जबकि इनकी कटाई की जाती है सितंबर अक्टूबर माह में जैसे जून में भी जून के लाश्ट या फिर 15 जून के आसपास से खरीब की फसलों की भुगाई चालू कर देते हैं अब पूरी जुलाई रहती है पूरी अगस्त रहती है सितंबर एंड में और अक्टूमर इस्टार्टिंग में खरीब की फसलों की कताई लगवख चालू हो जाती है साथ योग अगर हम बात करें तो खरीब की फसलों को शालू या सियालू के नाम से भी जाना जाता है किस नाम से इसको शालू और सियालू भी कहा जाता है किसको खरीब की पसलो को इसमें मुख की रुप से कौन कौन सी पसला आती है तो उनको देख लेते हैं देखिएगा राजस्तान में बाजरा के बारे में तो सभी जानते होंगे ज़ो राजस्तान को जानते है वो बाजरे को भी जानता होगा कापास है गन्ना है मूंग भली है जोवार की पसल है चावल की पसल है मूंग की पसल है गवार की पसल है अरंडी की पसल है तिल की पसल है इत्यादी ये सबी पसले किसके अंतरगत आती है साथियों खरीब की पसलों के अंतरगत ये आती है तो ये है आपके खरीब की पसल कब बशले के पुजए होगी, जुन जुलाई में कटाए कब होगी, सितंबर में क्या कहा जायेगा, शालू या सियालू कहा जाएगा, ठीक है, बरसात वाली फसल है ये, डूसे नंबर पे हम बात करें, तो दूसे नंबर पे आता है आपके, रखी की फसले, ब खरीब की बरसात क में हमने पढ़ा था कि करीब की फसलों की कटाई की जाती है सितंबर अक्टूबर में तो जैसे ही उन फसलों को काटा जाता है खेतों को वापिस तयार करके फसलों के लिए तयार करके और रभी की फसलों क्यों बो देते हैं साथियों तो अक्टूबर नवंबर में इनकी अपने सबजे में डालते है। तो धनिया की पसल, रभी की पसल है, सरसो, तेल वाली वोई, जिससे सरसो से तेल निकला जाता है सात्यों, खाने के लिए भी उपयोग करते हैं, और अन्नी भी उपयोग में लिये जाते हैं, गेहूं, गेहूं को सबी जानते हो, चना, चना की दाल बनती है, मतर, मतर की दाल ब हैं इनमें एक एक फ़सल के ओपर फुल डिटेल से बात करने वाले हैं तो सात्यों यह सभी रभी खरीब या जयर तीनों अबूरी दिटेल सब्सक्रां सर्दियों और यहां पर जायत की फसले वाली हैं और से घर्मियों में बोई जाती है जायत की पसले इनकी बुवाई मार्च अपरेल में की जाती है मतलब जैसे ही रभी की पसल की कटाई की जाती है उसके बाद कौन सी पसल बोदी जाती है जायत की पसले बोदी जाती है इनकी कटाई मैं जून में की जाती है क्योंकि मैं जून मै जून में इनकी कटाई कर लेंगे वापिस केतो को तयार करेंगे और जून जुलाइ में वापिस हम कौन सी फसल बोढ़ेंगे खरीब की फसल बोढ़ेंगे जो बरसाती फसल होती है इसमें परमक रूप से कौन कौन सी खर्बूजे हैं, खाने के लिए यूच करते हैं, तर्बूज हैं, खाने के लिए यूच करते हैं, खाने के लिए यूच करते हैं, तो साथ यो सीधी सी बात है, जायत की जो फसले होती है, ये खाध्यान फसले होती है, खाने के लिए फल के रूप में उनका हम रूप करते हैं जायत की फसले ठीक है अब हम बात करेंगे एक एक फसल के बारे में राजस्तान की परमुक फसलों का विवरन डिटेल से यहां से जो हमने पढ़ लिया ना यहां से प्रिशन आ गया तो सभी के प्रिशन सही हो जाएगा लेकिन अब जो चीजे हम पढ़ने वाले हैं अगर वहा सबसे पहले हम पढ़ेंगे बाजरा के बारे में किसके बारे में बाजरा के बारे में बाजरा को सबीने देख भी रखा होगा साथियों बाजरे को गरीब मनुष्य का भोजन कहा जाता है मतलब जो देखो नाम भी क्या है इसका गरीब मनुष्य का भोजन किसको कहा जाता है बाजरे को कहा जाता है सरवादिक केलोरिक वेल्यू रखता है कौन सा बाजरा साथियो केलोरिक मतलब जब हम बाजरे की जो फसल है उससे बाजरा उत्पदन करके उसके आटे से रोटी बनाते है बाजरे की तो साथियो सरवादिक केलोरिक वेल्यू उससे हमें मिलती है गरीब मनुष का भोजन वेरी इंपोर्टेंट फेक्ट है ये किसको कहा जाता है बाजरे को कहा जाता है क्योंकि बाजरा इसकी एक तो किमत भी जादा नहीं होती है और आसानी से ये उपलब्ध हो जाता है साथियों तो इसके लिए ज़्यादा धन की आव जाता है आना जो में ठीक है बाजरे के उत्पादन में राजस्तान का देश में प्रतम इस्तान है साथियों ये जो फेक्ट है ये सबसे इंपोर्टेंट वाला फेक्ट है क्योंकि प्रश्रे पूचा जा सकता है कि बाजरे के उत्पादन में राजस्तान का भारत में कौन सा राजस्तान है तो बिल्कुल आपको याद रखना है देश में सर्वादिक बाजरे का उत्पदन कहा पर होता है राजस्तान में ही होता है साथ क्यों इसको विश्यस तोर पे आपको याद रखना है इंपोर्टेंट है बहुत ज़्यादा बाजरा राजस्तान में सर्वादिक की कमी रहती है किसकी कमी रहती है पानी की कमी रहती है और बाजरे की जो फसल है वो कम पानी में भी आसानी से पेदावार इसकी हो जाती है तो ये चीज बहुत इंपोर्टेंट है और इसके लिए जो उप्यूक्त मिट्टी मानी जाती है वो रेतिली मिट्टी मानी जाती है त अतलब सरवादिक राजस्तान में कौन सी पसल्ब होते हैं, बाजरा बोते हैं, शेत्रपल की दृष्टी से अगर हम बात करें, उत्पदन की बात करें, तो राजस्तान में बाजरे का सरवादिक उत्पदन, यहां पर टाइपिंग मिश्टेक की वज़े से कुछ चीजे तो चलो मैं उसको कमेंट बोक्स में बताऊंगा, बाजरे का जो चारा होता है साथियों, इसको कहा जाता है कडबी, क्या कहा जाता है, बाजरे के चारे को कडबी कहा जाता है, तो चारा का भी पूचा जा सकता है आपके, जो बाजरे का जो चारा होता है, इसको क्या कहेंग सबसे उप्युक्त बानी जाती है ये चीज मैंने आपको बताई दी थी कि भाई रेगिस्थान में सरवधिक बाजरे का उत्पदन होता है रुआ पर मिट्टी कुन सी है रेतिली या बलू मिट्टी है साथियों बाजरा साइलेज बनाने के लिए सरोत्तम माना जाता है किसके साइलेज के लिए सरोत्तम बाजरे को ही माना जाता है बाजरे का जन्म इस्तान अपरिका को माना जाता है मतलब मूल रूप से बाजरा भारत या राजस्थान का पोदा नहीं है बलकि कहां का है अपरिका का पोदा है मूल रूप से इसलिए जन्म इस्तान किसको माना जाता ह अपरिका को विश्व में सरवदिक बाजरा भारत में ही होता है और भारत में भी सरवदिक बाजरा कहा पर होता है आपके राजिस्थान में होता है तो यह है आपके बाजरे की पसल के बारे में विवरण मैंने कहा था ना कि आपको जो चीजे इंपोटेंट है न वो तो अब वाली है क्योंकि डिटेल वाली चीजे ही ज़्यादा इंपोटेंट होती है साथ ही हो यहां पर प्रिश्ण इनी में से पूछा जाएगा कि किस को गरीब मनुष्य का भोजन कहा जाता है तो आपका उत्तर रहेगा बाजरे को क्या कहा जाता है गरीब आदमी का भोजन सरवाद केलोरिक वेल्यू कौन रखता है तो बाजरा अनाजों में सरवादिक तागतवर अनाज कौन सा है तो आपका उत्तर रहेगा बाजरा राजस्तान का बाजरे के उत्पादन में देश में कौन सा इस्तान है प्रथम इस्तान है राजस्तान में सरवादिक शेत्रपल में बोई बाजरे का सरवादिक उत्पादन होता है तो रेतिली या बलुई मिट्टी या मरुस्तिली मिट्टी में बाजरे का सरवादिक उत्पादन होता है किस के लिए सरवत्तम है साइलेज के लिए मूलत है किस देश का पोदा है बाजरा तो अपरीका का और सरवादिक बाजरा चावल सभी ने खाबी रखे होंगे जो जो वीडियो देख रहे हैं कमेंट बोक्स में बताइए साथियों चावल आपको कैसे लगते हैं विश्व की लगबग 50% जनसंख्या की प्रमुखा ध्यान फसल है चावल राजस्थान या भारत की बात नहीं कर रहे हैं कहां की बात कर बात सखुखा रहे हैं विश्व की पूरे विश्व में लगबग 50% जो जनसंक्या क्या खाती है साथियों चावल का यूच करती है यह सख़ाने में तो देखेगा चावल उत पदन में विश्व में परतमिस्तान किसका है Чीन Best के बाद दोसरे नंबर पर आता है साथियों भ चाइना में चावल का उत्पादन और भारत का कुन से इस्तान आता है दूसरे इस्तान आता है राजस्थान में सर्वादिक चावल का उत्पादन हनुमानगर जिले में होता है और हनुमानगर के साथ में बासवड़ा वे बूंदी जिलों में भी चावल का अच्छा खासा उत उत्तर में पड़ता है उत्तरी अनुवानगड और गंकन अगर बिलकुल उत्तरी जी लेना साथियों यहीं पर सरवादिक चावल का उत्पदन राजस्थान में होता है और यहां यह दोनों मतलब आपके अगर हनुवानगड उप्शन में नहीं हो तो आपको एक तो ने चावल की माही सुगंदा नामक नवीन किस्म का आविश्कार किया है तो मतलब माही सुगंदा एक नामें अलग-अलग नामी है यह माही सुगंदा किसकी किस्म है चावल की किस्म है और यह किसके दौरा इसका आविश्कार किया गया है करशी अनुसंदान केंद्र है बा पानी सबसे अधिक पानी चाहने वाली फसल है लगबग इसमें 75 दिनों तक पानी बरा रहता है तो सीधी सी बात है चावल का उत्पदन भी वहीं पर होगा जहां पर साथियों पानी की बिलकुल भी कमी नहीं आती है चावल वहीं पर हो सकता है जैसे बासवड़ा में भी साथियों इसी वज़े से हनुमानगर में चावल का सरवदिक उत्पदन होता है और लगबग कितने दिनों तक इसमें पानी बरा रखना पड़ता है लगबग 75 दिन साथियों सबसे ज़्यादा पानी की जरूरत इसी फसल को पड़ती है किस फसल को चावल को साथियों आगे जाने वाला जो चावल है वो है आपके इंडिका चावल साथियों चावल को धान भी कहा जाता है तो धान या चावल के खेतों में मिथेन जिसको CH4 कहा जाता है CH4 साथियों ये गेस अधिक मातरा में निकलती है तो ये भी बहुत ही important fact है क्यूशन पूचा जा सकता है कि रहेगा आपके मित्यन गेस या CH4 ठीक है आगे बात करें तो पार्ट या हनुमानगर जिसको हम पार्ट या नुमानगर क्या सोरी पार्ट जो हनुमानगर में पढ़ता है जिसको हमने पहले भी पढ़ रखा है गंगर नदी दौरा जो निर्मित मेदान है इसी को क्या और ये बासमती चावल के लिए परसिद्ध जगए है कौन सी पाट जो हनुमानगर में इस्तिते साथ यो पाट जो हनुमानगर में इस्तिते गंगर नदी द्वारा निर्मित जो मेदान है उसी को कहा जाता है पाट गंगर नदी जो मेदान निर्मित करती है उसी को पाट कहें मतलब एक जगे पर नहीं मिल पाएंगे तो सातियों वो सारी चीज़े आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी करवाए जा रही है और इस वीडियो के माध्यम सही नहीं चाहे कोई सबी टोपिको सबी टोपिक्स में आपके हर एक फेक्ट को सम्मिलित किया जाता है तो देख चावल की खेती जिस मिट्टी में की जाती है उसका पी एच मान चार से छे होना चाहिए परमुक किसमे हैं बासमती चावल गोल्डन चावल और माही सुगंदा चावल ये तीनों ही किसकी किसमे हैं चावल की परमुक किसमे हैं पी एच मान भी पूचा जा सकता है कि चावल के लिए या चावल की खेती करने के लिए जिस मिट्टी में हम चावल की खेती कर रहे हैं उसका पी एच मान कितना होना चाहिए चार से छे होना चाहिए और पूछा जा सकता है कि बासमती किसकी किसमे है चावल की गोल्डन किसकी किसमे है चावल की माही सुगंदा किसकी किसमे है चावल की तो ये है आपके दूसरी पसल जिसके बारे में हमने पढ़ा है सातियों कौन सी है चावल चावल के बारे में क्या क्या important fact याद रखने सबसे important fact की चावल का उत्पदन राजिस्थान में सरवदिक का होता है हनुमान गर्जिले में इसके बाद बासवडा और बूंदिजीला आता है चावल की उत्पदन में विश्मे परतमिस्तान किसका है चीन का पचास परतिषया जनसंक्या खाद्यान के रूप में किसका प्रियोग करती है चावल का प्रियोग करती है सात्यों जो कर्शियानू संधान केंद्र बासवडा है इसने चावल की कौन सी किसमें विक्सित की है माही सुगंदा माही न दिये न उदर याद रखने न माही बासवडा तो माही सुगंदा इस परकार आप याद रख सकते हो माहि सुगन्दा नामकिस में करश्यानू संधान केंदर बासवाड़ा ने विक्सित की है कितने दिनों तक पानी बरा रहता है इसमें लगबग 75 दिन तक बहुत जादा दिन हो जाते हैं साथियों लगबग धाय मेंने आप इसको कह सकते हो ठीक है इंडिका चावल सबसे ज़्यादा विश्यू में बोया जाता है कौन सी गेस का इस्तरा होता है चावल के खेतों में से साथियों मिथेन या सी एच पोर गेस का साथियों बासमती चावल कहां का परसिद्ध है तो घगगर नदी दौरा जो निर्मित मेदान है पाट जो कहां पड़ता है हनुमानगर में यहां के बासमती चावल परसिद्ध है इसकी मिट्टी का पीएच मान कितना होता है मतलब इसके लिए जो उपड़ती माने जाती है उसका पीएच मान तो चार से छेस का पीएच मान होता है और परमुक किसमे कुन सी है बासमती गोल्डन और माहि सुगंदा यह तीनों ही परमुक किसमे किसकी है साथियो चावल की है चलिए आगे बढ़ेंगे और भी है लेकिन परमुक यही है तो आगे बात करेंगे गेहूं के बारे में साथियो गेहूं का प्रियोग हम खाद्यान के रूप में करते हैं खाने के लिए ठीके इसके जिसे गेहूं के आट्टे से क्या बनती है रोटी बनती है तो उसका प्रियोगम किस में करते हैं खाध्यान में करते हैं तो खाने के लिए भारत में चावल के बाद दूसरा मेर्पूर खाध्यान गेहूं है भारत ये बात करें तो भारत में सबसरे जादा किसको खाया जाता है चावल को लेकिन चावल के बाद में दू अदिक उत्पादन होता है एक तो यह दक्षिनी पुर्वी और यह पूर्वी बाग सातीों यहीं पर गेहूं का सरवजी उत्पादन राजिस्थान में होता है यह देखेगँगा अभी हम क्लियर करते हैं यह तो आपके दक्षिनी पुर्वी जिसमें कोटा बारा बूंद्य ये चार जिल्य आ जाते हैं और इसके अलावा आपके ये जो पूर्वी वाला जो शेत्र हैं दोलपूर है, भरतपूर है, करॉली है, सवाई मादोपूर है, साथ यो इन जीलों में चावल का सरवजिक उतपादन राजस्थान में होता है, ये तो पर्टिकूलर शेत्र है, कुनसा? शरी गंगानगर और जो हनुमानगर जिला है इन दोनों जिलों में ही सर्वाधिक गहुं का उत्पधन राजिस्थान में होता हैं. अब हमने देखो ये चीज़ देखी थी जब हमने चावल के बारे में पढ़ाता कि हनुमानगर जिले में राजिस्थान में सरवदिक चावल का उत्पदन होता है तो गंगनगर जिले में राजिस्थान में सरवदिक गेहूं का उत्पदन होता है साथियों इसी वज़े से श् सर्वादिक उत्पादित होते हैं और आपके जो श्री गंगानगर जिला है इसमें आपके साथियों गेहूं का सर्वादिक उत्पादर होता है श्री गंगानगर जिले को क्या कहा जाता है अनका कटोरा कहा जाता है क्या कहा जाता है अनका कटोरा गेहूं की प्रमुक किसमे के की है साथ यो गेहूं की पूचा जा सकता है कि सोना लिखा किस की किसम है तो ये किसमे विशेश रूप से याद कर ले ना भाई ने तो क्यूशन गलत हो गया नंबर ने है तो फिर बाद में रोना ही पड़ेगा तो सोना लिखा किसम गेहूं की है ओही नूर किसम गेहूं की है सोना कल्यान किसम गेहु की है और राजस्तान से 365 किसम किसकी है गेहु की है गेहु का भारत में उत्पदन की दरश्टी से राजस्तान का पांचवा है तो बही गेहु की बात करें अगर हपन बाजरे में कौन सा इस्तान था बाजरे में राजस्तान का परतम इस्तान था गेहु में उत्पदन की दरश्टी से कौन सा इस्तान है तो पाँचवा है बाजरे में तो परतम है और गेहूं में पाँचवा इस्तान है राजस्तान का भारत में साथियों इसमें दो तिन शब्द आपको विश्य सुरूप से याद रखना है इसमें पहला शब्द आता है इंडिया मिक्स क्या नाम आता है इंडिया मिक्स इंडिया मिक्स में क्या होता है देखो गेहूं मक्का और सोयबीन का जो आटा होता है इनको मिश्रित कर लिया जाता है मतलब मिला लिया जाता है और इस मिश्रित जो नया आटा होता है इसी को इंडिया मिक्स के नाम से जाना जाता है ज आते हो कौन सा जीन नौरीन टेन जीन देखो बोने पन मतलब छोटे छोटे गेहों रहे जाते हैं बहुत सारे बहुत से केतों में गेहों की पसल बहुत है तो गेहों केसे रहे जाते हैं छोटे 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 तो साथ यो बोना पन उनमें रहे जाता है किसके करण रहता है गेहूं की फसल में और यह पिर केंसर रोक की जागे केंसर रोक तो मुश्किल रहे करनाल बंट देगा यह करनाल बंट रोक कौन सी फसल में फिलता है गेहूं की फसल में फिलता है साथ्यों तो यह आपके गेहूं की फसल क्या क्या याद रखना है पहली चीत तो सबसे जादा गेहों कहाँ पर है श्री गंगा नगर में श्री गंगा नगर को अनका कटोरा भी कहते हैं हनुमानगर में भी है शेत्र की बाद करें तो दक्षिनी पुर्वी मतलब हाडोती वाला भाग और पुर्वी भाग यहां सर्वधिक मात्रा में गेहों का उत्पदन होता है यहां सर् राजिस्तान है राजिस्तान का गेहूं के उपदन में भारत में तो पांचवा है इंडिया मिक्स किसे कहते हैं गेहूं मक्का और सोयाबीन का जो आटा होता है इसको मिक्स कर लिया जाता है इसी को इंडिया मिक्स कहते हैं बोनेपन के लिए क्या उत्तर दा है कुंसा जीन तो जो फसल आती है वो है आपके मक्का की फसल साथियों मक्का की फसल का उपयोग हम दो तरीके से करते हैं एक तो हम इसको बेचने के लिए इसका प्रियोग करते हैं और एक हम इसको खाने के लिए इसका प्रियोग करते हैं तो खाद्यान फसल भी आप इसको कह सकते हो और देखो इसका जो चारा भी बनता है तो पश्यों को चारा भी खिलाया जाता है तो देखो मक्का के बारे में बात करेंगे मक्का सभी ने देख रखी होगी इसके जो भुटे होते हैं वो आपने खा भी रखे होंगे साथियों मक्का का राजिस्थान में सरवादिक उत्पादन चितोरगडवे उदेपूर में होता है देखो चितोरगडवे उदेपूर ये आपके दोनों ही जीले कहां पर है आपके दक्षिनी राजिस्थान में परते हैं कहां परते हैं दक्षिनी राजिस्थान में परते हैं मतलब मक्का का नाम जैसे ही आपके माइड मैंड मैय जैसे बाजरे का नाम आता ही आपके मरुस्थ helping पूचीज़े में बाजरे का उतपदन होता है। गेहूं का नाम आए तो यह आपके पुर्वी और दक्षिनी पुर्वी शेत्र में गेहूं का उत्पदन होता है लेकिन देखो यह ता होता है लेकिन गेहूं सरवादिक उत्पदित कहा होता है साथियों आपके श्री गंगा नगर में होता है वो अलग चीज़े वो आपको य उदेपुर जीला मक्का खादे फसल वे चारा फसल दोनों है मतलब खाने के लिए भी हम यूज करते हैं और चारे के लिए भी मक्का जो है इसका प्रियूग किया जाता है मक्का को अनाजो की रानी भी कहते हैं वेरी इंपोर्टेंट फेक्ट है साथियो गरीबो का भोजन किसको कहते हैं गरीबो का भोजन गरीबो का भोजन कहा जाता है किसको कहा जाता है बाजरे को कहा जाता है यह हमने बाजरे वाली जो फसल पड़ी है उसमें हमने अच्छी तरह से देखा था इस चीच को तो गरीबों का भुजन तो बाजरे को कहा जाता है और अनाजों की रानी कहा जाता है किसको किसको कहा जाता है किसको कहा जाता है यहाँ पर मक्का को कहा जाता है बिल्कुल याद रखना है इस चीज़ को अच्छी तरह से मक्का क्या है अनाजों की रानी है साथियों तो रानी ना बुट्टे काते हैं अपर तो साथ यो दान निकलता ना हो तो उसी को कहा जाता है करियोपसिस क्या कहते हैं उसको करियोपसिस के नाम से जाना जाता है ये भी बहुत ही इंपोर्टेंट फेक्ट है आगे बात करें देको मक्का की जो हरी पत्तियां होती है इससे जो चारा बनाया जाता है इस चारे को साइलेज के नाम से जाना जाता है तो क्यूशन पूछा जा सकता है कि साइलेज क्या है क्या है भई साइलेज कुछ पता ही नहीं चल रहा है तो साइलेज है साथियों मक्का की हरी पत्तियों से बनाया गया चारा ही साइलेज कहलाता है हरी पत्तियो से सूखी पत्यों से नहीं हरी पत्यों से साथियों बासवड़ा कर्शी अनुसंधान केंदर ने मक्का की दो परमुक किसमें विक्सित की है एक तो माही कंचन और एक माही दोल मतलब ये दोनों ही किसकी किसमें है मक्का की किसमें है साथियों किसकी है मक्का की किसमें है ये माह कंचन माहिद्वल तो मतलब आपको यह दोनों ही इफशे सूरूप से याद रखना ही पड़ेगा और यह किसमे विक्सित की है बांस वड़ा करशी अनुसंधान केंद्र ने यह दोनों मक्झा की किसमें विक्सित की है किलियरे सबीके तो मक्झा के बारे में आपको यही याद रखना है किदर होती है दक्षिनी राजिस्तान में परतम जिला कोंसा चित्तोरगड दूसरा जिला कोंसा उत्पधन की दरश्टी से उधेपूर खादे फसल भी है चारा फसल भी इसको कहा जाता है क्या कहा जाता है इसको अनाजोगिरानी किसको कहते है मक्का को कहते है इसके दाने को क्या कहते हैं करियोपसिस कहते हैं सात्यों इसकी जो हरी पत्या होती है मक्का की इसकी हरी पत्यों से जो चारा बनाया जाता है उसको क्या कहा जाता है तो इसको साइलेज कहा जाता है जो बासवड़ा कर्शियानों संदान केंदर है इसने मक्का की कितने कितनी प्रमु दोह जिसे दोहल याद रहे सकता है माही कंचन और माही दोहल दोनों ही किसकी किसमे है मक्का की किसमे है तो यह आपके चोती फसल थी चलिए पांचवी फसल के और बढ़ते हैं पांचवी फसल पर आती है जोहार, जोहार का नाम भी सबीने सुन रखा होगा जवार की जो रोटियां है वो सभी ने नहीं खा रखी होगी आपने चावल खा रखे होंगे आपने बाजरा खा रखा होगा मतलब बाजरा क्या बाजरे की रोटियां खा रखी होगी आपने गेहूं की रोटियां खा रखी होगी आपने मक्का की रोटियां खा रखे होगी लेगिन जोवार की जो रोटियां होती है ये बहुत मुश्किल है कोई-कोई आप में से तो कोई-कोई होगा जिस जिन्होंने जोवार की रोटियां खाए होगी साथियों जोवार को गरीब की रोटियां क्या कहते हैं क्या कहते हैं इसको गरीब की रोटियां अब किसने खारा किये, गरीब की रोटी खाली है, अगर जोवार खाली तो आपने क्या खाली, गरीब की रोटी खाली साथियों, उट की फसल भी इसको कहा जाता है, क्योंकि उट को बहुत प्रिये लगती है जोवार साथियों, उट की फसल भी जोवार को कहते हैं, गरीब की भोजन मक्का क्या कहलाती है साथियों अनाजो की रानी किसको कहते हैं मक्का को कहते हैं गरीब की रोटी किसको कहते हैं जुआर को कहते हैं तो गरीब का भोजन तो बाजरा और गरीब की रोटी आएगी आपके जुआर यह मूलत है अपरिका का पोदा है भई कहा का भारत का न रानी मक्का अनाजो की रानी मक्का और मोटे अनाजो का राजा जौार समझ माही बात सबी को मोटे अनाजो का राजा जौार और अनाजो की रानी मक्का गरीब की रोटी जौार गरीब का भोजन बाजरा और ओट की पसल आपके जौार है साथियों आगे बात करें तो इसका उ जोवार का प्रियोग भी करते हैं और एक और फसल आएगी आपके जो कौन सी पसल आएगी साथियों जो नामक एक पसल आएगी जो का प्रियोग भी किसमें करते हैं बीयर और एलकोहूल बनाने में मदरा बनाने में इसका प्रियोग करते हैं किसका जोवार का साथियों अगस् अजमेर के बाद जो पर मुखजिले हैं वो है पाली उदेपुर और बीलवाडा तो देखो सबसे ज़्यादा जोवार का उत्पदन आपके राजस्थान का जो हर्दे है अजमेर साथियों इसमें सबसे ज़्यादा जोवार का उत्पदन होता है बीयर और एलकोहल इससे जाता है किसको जुआर को साथियों 1970 में साथियों एक जुआर अनुसंधन के अंदर की स्थाफना की गई थी उदेपूर में कहां पर वल्लब नगर में तो ये सारे ही फेक्टाप को जुआर के बारे में याद रखना है उट की फसल उट का बोजन भी इसको केते हैं जुआर क जुआर को गरीब की रोटी भी केते हैं और गरीब का बोजन बाजरे को इसने बहुरा रहा हूं इन बातों को क्यूशन आ गया तो गलत नहीं होना चाहिए चलिए आगे बढ़ेंगे छेटी फसल की तरफ छेटी फसल है आपके जुआर के बाद मेरा भी बतायता ना जो की भी आपके आने वाली है तो जो का सरवादिक उपयोग शराब वे माल्टा बनाने में किया जाता है जिसे जुआर का प्रियोग बीयर और इलकोहल बनाने में किया जाता था उसी परकार जो का प्रियोग भी शराब बनाने में किया जाता है और साथ ही माल्टा बनाने में भी जो का प्रियोग करते हैं साथियों जो के उत्पदन में राजस्थान का देश में दूसरा इस्थान है कौन सा इस्थान है दूसरा जबकि बाजरे के उत्पदन में कौन सा इस्थान है पहला गेहों के उत्पदन में कौन सा इस्थान है पांच वाजस्थान है इसको गरीब का अनाज कहा जाता है किसको जो को तो भाई देखो कितने गरीब का भोजन गरीब का भोजन तो है आपके बाजरा गरीब की रोटी गरीब की रोटी है क्या है साथियों आपके जोर क्या है जोर और गरीब का अनाज गरीब का अनाज है आपके जो गरीब का अनाज तो तीनों चीजों में बिल्कुल भी कन्प्यूज नहीं होना है तीनों को उपर लिख लेना उपर नोट्स बना रहे होना उसके उपर उपर लिख लेना गरीब का भोजन गरीब की रोटी गरीब का अनाज अनाज्जो, रोटी आपके जुआर और भोजन आपके भाजरा साथियो जो का राजस्तान में सरवादिक उत्पदन जेपूर वे श्री गंगानगर में होता है एक तो जेपूर में जो आपके पिंक सिटी है गुलाबी नगर जेपूर साथियो यहाँ पर जेपूर से जो याद रख लेना है ना हलाकि निरे पाएगा और भी फसले जेसे चालो होती है जेपूर में जो का उत्पदन सरवादिक होता है और श्री गंगानगर में भी जो का उत्पदन होता है बहुदा दिखमात्रा में जेपूर के बाद में कौन सा इस्ताना आता है श्री गंगनगर जहाँ पर गेहूं का सरवादिक उत्पदर होता है जिसको अनका कटोरा भी कहते हैं उपर हमने पढ़े तना यह चीजे पढ़ी ठीक नहीं पढ़ी थी तो सारी चीजे याद होना चा होगाँ जाता है देगो श्रूम की खीयती तो खेर उतनी जदा होती नहीं है लेकिन होती है तो तो साथियों खुम्भी भी इसको कहेंगे, छत्रक भी कहेंगे, कुकुर मुत्ता भी कहेंगे, या शाकारी मीड भी इसको कहा जाएगा, जैसे इस प्रकार से मश्रूम गोल गोल होता है, साथियों कुकुर मुत्ता कहते हैं, छत्रक कहते हैं, छत्री के समानाकार का, खुम्भ केते हैं और शाकारी मीड भी इसको कहा जाता है राजस्तान के बाड मेर में कुम्भी की पेदावार अच्छी होती है कुम्भी की कुम्भी क्या है मश्रूम ही है यह ठीक है तो यह कुम्भी की पेदावार राजस्तान का जो बाड मेर जिला है बाड मेर मतलब मरुस्तल की मश्रूम का परकार आपके बटन मश्रूम में मतलब राजस्तान में जितना मश्रूम का उत्पादन होता है उसका 3 बटा 4 या 75 परसेंट जो है साथियों कौन सा मश्रूम होता है बटन मश्रूम होता है कौन सा मश्रूम होता है बटन मश्रूम तो यह मश्रूम के बारे में भ तरफ होती है सातियों और कौन सी सर्वादिक परचलित मश्रूम का प्रकार है तो आपके जो बटन मश्रूम है यह सर्वादिक परचलित मश्रूम का प्रकार है ठीक है चलिए आगे बढ़ेंगे आपके आटवी फसल की तरफ बहुत ही सर्सों के जब फूल आते हैं तो फूलों का रंग कैसा होता है बिल्कुल पिला रंग होता है साथियों सर्सों के फूलों का और आपने अगर देखा है सर्सों की पसल देख रखी है उसमें फूल आते देख रखे हैं तो आप यकिन वानी आप भी कोगे कि बहुत ही शांदार देखने में क्योंकि दूर दूर तक जब सर्सों की फसल दिखाए देती है उसमें बिल्कुल पिले पिले फूल दिखाए देती है तो बहुत अच्छे लगते है इसको क्या कहा जाता है इसको सर्सों को तो ये विशेश तोर पे याद रखने वाली चीज़े आपको कि सर्सों क को क्या कहा जाता है पीला सोना या पीला सोना किसे कहते हैं सरसो को कहते हैं हलकी चिकनी या दोमट मिट्टी में उप्युक्त मानी जाती है ये फसल सरसो से तेल निकला जाता है ये तो आप सभी को पता होगा कि सरसो से तेल निकला जाता है जिसका प्रियोग खाद्यान में करत हैं जाती है जिससे कोई जो भीश वगला है गाई वगला है उन जाती है और उसका प्रीयोगे जानवरा को खिलाने में किया जाता है ताकि की जानुवरों में जो दुports देने की जो शमता है वो और अधिक बढ़े आगे बात करें हरित करांती का सरवधिक प्रभाव तिलहनों में सरसों पर ही पढ़ाता साथियों हरित करांती के बारे में भी हम पढ़ेंगे क्योंकि फसले हैं तो फसलों का फसलों में हरित करांती का प्रभाव पढ़ा लेकिन व यहां पर हम यह भी पढ़ेंगे कि तिलहनी पसले कौन सी है आपके नगदी पसले कौन सी है खाध्यान पसले कौन सी है और भी अन्य सारी प्रकार की ठीक है तो चलिए आगे बढ़ेते हैं केंद्रिय सरसो अनुसंधान केंद्र जोग सात्यों भरतपूर में इस्तित है और जगे का नाम है सेवर इस प्रिश्ण को पांच साथ बार पूँच लिया गया अलग-अलग एक्जाम में केंद्रिय सरसो अनुसंधान केंद्र कहां पर है अब देखो पहला उप्शन तो आपके भरतपूर रेता है और चौता उप्शन आपके सेवर रेता है तो भरतपूर में तो इस्तित है लेकिन भरतपूर में कहां पर सेवर में तो सेवर अगर विकल्प में है, सेवर अगर आ जाए विकल्प में तो सेवर को सही करोगे कि केंद्रिय सरसो अनुसंधान केंद्र कहा है तो आंसर रहेगा सेवर, सेवर विकल्प में नहीं है तो पिर आप सही करोगे भरतपूर को, लेकिन फश्ट चोईस क्या रहेगी आपक सेवर और सेवर कहा पड़ता है भरत पूर में पढ़ता है सातियों इसका जो इसके जो इस्थापना की गई थी केंद्रिये सरसों अनुसंदान केंद्र की ये आटवी पंचुवर्शी योजना में इस्थापित किया गया था राजस्तान देश का सर्वाधिक सर्सो उत्पादक शेत्र है मतलब सबसे ज़्यादा राजस्तान में ही सर्सो का उत्पादन होता है भारत की बात करें तो भारत में जितने भी राज है इनमें से सर्वाधिक सर्सो का उत्पादन किस राज में होता है राजस्तान में ही होत की सबसे प्रमुक तिलहनी फसल हेս सुमेर पोर पाली में राजस्थान की सबसे बड़ी सरसो मंडी बी इस्टितय साथ यह मडी मंदी पूछी जा सकती है कि बहुत सरवाधिक जो सरसो का उत्पदन है राजस्तान में हो रहा है लेकिन आपको ये भी बताना है कि इसकी सबसे बड़ी मंडी कहा है तो पाली में कहा सुमेरपूर अगर सुमेरपूर और पाली अलग-अलग विकल्प में है तो सुमेरपूर को सही करोगे सुमेरपूर नहीं है तो पाली को सही करोगे तो राजिस्तान की सबसे बड़ी सरसो मंडी सुमेरपूर में जो पाली में पड़ती है इस्तिध है राजिस्तान को सरसो परदेश भी कहा जाता है सरसों की खड़ पर आधारित प्रतम बिजलीगर अलवर में बनाया गया साथियों कहां पर अलवर में जो सरसों से तेल निकाल लिया जाता है तेल निकालने के बाद में जो लुगदी बनती है उसको खड़ कहते हैं और इस ख़ड़ पर आधारित जो प्रतम बिजलिगर है वो अलुवर जीले में इस्तित है तो यह आपके सर्सों की फसल आठ वे प्रकार की तो देखो आठ पर्मुक फसलों का हमने अध्यन कर लिये आठ दस पर्मुक फसले और है आपके जो आपके कलास नमबर 20 में अध्यन क बच रही है उनके बारे में भी मैं आपको डिवाइडेशन करके बिल्कुल बताऊंगा तो नो टेंशन रहीएगा मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए